हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 11th का topic mitosis. And as usual video होगा quick, easy and based on NCERT। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको NCERT की हर लाइन और हर डायग्राम बहुत ईजिली समझ में आने लगेगा। तो चलिए फिर बिना देर करें, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है वो ये कि mitosis एक ऐसा डिवीजन है जिसमें पेरेंट सेल और डॉटर सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स सेम रहते हैं और इसीलिए हम mitosis को इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था cell cycle के बारे में और उसमें हमने ब्रीफली M phase या माइटोटिक फेज को भी डिस्कस किया था। मैंने आपको बताया था कि M phase involves two steps, karyokinesis and cytokinesis. किसी भी एक सेल से जब दो सेल्स बनते हैं तो सबसे पहले उस सेल का न्यूक्लियस डिवाइड करता है, यानी कैरियोकाइनेसिस होता है, जिससे कि दो न्यूक्लियस बन जाते हैं, और फिर फाइनली सेल का साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है, यानी साइटोकाइनेसिस होता है, और दो डॉटर सेल्स बन जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कैरियोकाइनेसिस की। कैरियोकाइनेसिस की भी डिफरेंट स्टेजेस होती हैं और हर स्टेज में कुछ अलग हो रहा होता है। सबसे पहले आती है Prophase, फिर Metaphase, Anaphase और फिर Telophase. अगर आपको इसे याद रखने में दिक्कत होती है तो आप शुरू के अल्फाबेट्स को मेमोराइज कर सकते हैं, पी एम ए टी या P MAT, prophase, metaphase, anaphase and telophase. तो चलिए हर एक फेज को क्विकली समझेंगे कि इनमें कौन से मेजर इवेंट्स हो रहे हैं जिनसे आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कैरियोकाइनेसिस की फर्स्ट फेज यानी Prophase के बारे में। यहाँ मैंने NCERT के डायग्राम्स लिए हैं क्योंकि एग्जाम में आपको डायरेक्ट डायग्राम भी दिया जा सकता है और आपसे स्टेज का नाम पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको NCERT के डायग्राम्स को भी रिकग्नाइज करना आना चाहिए। ऑलराइट, तो Prophase पहली फेज है। बिफोर Prophase न्यूक्लियस के अंदर का जेनेटिक मटेरियल उलझे हुए धागे जैसा दिखता है, लेकिन Prophase की शुरुआत में ये कंडेंस होना शुरू हो जाता है और इस स्टेज पे हम इन्हें क्रोमोसोम कहते हैं।
आप इस डायग्राम में ऑब्जर्व कर सकते हैं, अगर हम अर्ली और लेट Prophase को कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं कि क्रोमैटिन मटेरियल कंडेंस हो रहा है, क्रोमोसोम फॉर्म हो रहे हैं और क्रोमोसोम को अगर हम ऑब्जर्व करें तो यहाँ हर क्रोमोसोम में हमें दो क्रोमैटिड्स देखने को मिलती हैं। इसी चीज़ को अगर मैं आपको डायग्रामेटिकली दिखाना चाहूँ तो Prophase में क्रोमैटिन मटेरियल कंडेंस होना शुरू हो जाता है और कुछ इस तरीके से क्रोमोसोम्स का शेप लेने लगता है। यहाँ हर क्रोमोसोम में दो क्रोमैटिड्स होते हैं जो सेंट्रोमियर के थ्रू एक दूसरे से अटैच्ड होते हैं। क्लियर? NCERT Prophase में हमें माइटोटिक अपैरेटस के बारे में भी बताती है, जिसमें काफ़ी बच्चों को कंफ्यूजन रहता है। तो इसको बहुत ही इजी वे में मैं अगर आपको समझाऊं तो सेंट्रोसोम नाम के दो स्ट्रक्चर्स होते हैं जो Prophase में सेल के ऑपोजिट पोल पे मूव कर जाते हैं और इन सेंट्रोसोम में से माइक्रोट्यूब्यूल्स निकलने लगते हैं। तो सेंट्रोसोम अलोंग विथ माइक्रोट्यूब्यूल्स को हम कहते हैं एस्टर। ओके, अब इन माइक्रोट्यूब्यूल्स से कुछ धागे जैसी चीजें फॉर्म होने लगती हैं जिन्हें हम कहते हैं स्पिंडल फाइबर्स। ये स्पिंडल फाइबर्स Metaphase में जाके क्रोमोसोम से अटैच हो जाते हैं। इसके बारे में अभी हम Metaphase में पढ़ेंगे। तो अभी Prophase में आपको सिर्फ इतना समझना है कि सेंट्रोसोम सेल के ऑपोजिट पोल पे मूव कर रहे हैं, इनमें से माइक्रोट्यूब्यूल्स निकलते हैं जो स्पिंडल फाइबर्स फॉर्म करते हैं। सेंट्रोसोम और माइक्रोट्यूब्यूल्स को हम एस्टर कहते हैं और दोनों aster along with spindle fibres को हम कलेक्टिवली कहते हैं माइटोटिक अपैरेटस। I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा और Prophase अगर आपने समझ ली तो बाकी की फेसेस आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगी। ऑल राइट, नेक्स्ट इवेंट जो Prophase में होता है और आप इसे डायग्राम में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट होने लगती है, यानी कि टूटने लगती है। उसके अलावा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्गी बॉडीज भी डिसअपियर होने लगती हैं। Prophase के बाद हम फटाफट आ जाते हैं नेक्स्ट फेज पे, विच इज Metaphase. Metaphase में जैसा आप डायग्राम में भी देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली डिसइंटीग्रेट हो चुकी है। इसके अलावा हम ये भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि क्रोमोसोम्स के स्ट्रक्चर को हम सबसे ज़्यादा क्लियरली ऑब्जर्व कर सकते हैं।
नाउ अगर हम इन डायग्राम्स को ध्यान से देखें तो इन क्रोमोसोम्स के सेंट्रोमियर पे आपको ये वाइट कलर के डिस्क्स लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे होंगे। इनको हम कहते हैं काइनेटोकोर। और काइनेटोकोर्स का काम होता है कि ये स्पिंडल फाइबर्स के लिए एक साइट ऑफ अटैचमेंट की तरह काम करते हैं। और जैसे ही ये स्पिंडल फाइबर्स काइनेटोकोर से अटैच होते हैं तो ये क्रोमोसोम्स को खींच के इक्वेटर पे ले आते हैं, जिसे हम कहते हैं कि Metaphase प्लेट पे क्रोमोसोम्स अलाइन हो गए हैं। जैसे कि आप इस सेकेंड डायग्राम में भी देख सकते हैं, क्रोमोसोम्स Metaphase प्लेट पे अलाइन हो चुके हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Metaphase के की फीचर्स क्या हैं, तो आप बहुत इजीली इन दोनों डायग्राम्स के थ्रू बता सकते हैं। नंबर वन कि स्पिंडल फाइबर्स क्रोमोसोम्स के काइनेटोकोर से अटैच हो जाते हैं, और नंबर टू कि क्रोमोसोम्स इक्वेटर पे अलाइन हो जाते हैं along metaphase plate. Alright, okay, now we move on to our next phase, anaphase. बहुत ही सिंपल सी फेज है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि कैसे हर क्रोमोसोम में दो क्रोमैटिड्स होती हैं जो सेंट्रोमियर के थ्रू अटैच्ड होती हैं। तो आप डायग्राम में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि Anaphase में सेंट्रोमियर स्प्लिट कर चुका है और क्रोमैटिड्स सेपरेट हो चुके हैं, और ये Anaphase का एक की फीचर होता है। एक बात जो यहाँ ध्यान रखने की है वो ये कि अब इस पॉइंट पे हम इन सेपरेटेड क्रोमैटिड्स को डॉटर क्रोमोसोम्स कहते हैं, क्योंकि अब ये Cell Division कंप्लीट होने के बाद हमारे दो फ्यूचर डॉटर सेल्स के क्रोमोसोम्स बनाएँगे। इसके बाद क्या होता है कि ये सेपरेटेड क्रोमैटिड्स यानी डॉटर क्रोमोसोम्स सेल के ऑपोजिट पोल पे मूव कर जाते हैं और यहीं पे Anaphase खत्म हो जाती है और शुरू हो जाती है Telophase. Telophase कैरियोकाइनेसिस की फाइनल स्टेज होती है। ये फेज एक तरह से Prophase के ऑपोजिट होती है। यहाँ क्रोमोसोम्स डीकंडेंस हो जाते हैं, अपनी इंडिविजुअलिटी लूज कर देते हैं और एक क्लस्टर जैसा फॉर्म कर लेते हैं, जैसा कि आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। यानी Telophase में आप इंडिविजुअल क्रोमोसोम्स को ऑब्जर्व नहीं कर पाएँगे। इसके अलावा दोनों पोल पे जो क्रोमोसोम क्लस्टर है उसके अराउंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डेवलप हो जाती है और दो डॉटर न्यूक्लियस फॉर्म हो जाते हैं। और फाइनली न्यूक्लियोलस, गोल्गी और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वापस से फॉर्म हो जाते हैं। इसी के साथ कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट हो जाता है और अब सेल को कंप्लीटली डिवाइड होने के लिए केवल एक प्रोसेस बचता है, which is cytokinesis, यानी साइटोप्लाज्म का डिवाइड होना।
साइटोकाइनेसिस का प्रोसेस एनिमल सेल में अलग तरह से होता है और प्लांट सेल में अलग। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एनिमल सेल्स में सेल मेम्ब्रेन होती है जो कि फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी वजह से एक फरो जैसा फॉर्म हो जाता है जो कि अंदर की तरफ बढ़ता चला जाता है और फाइनली दो सेपरेट डॉटर सेल्स फॉर्म हो जाते हैं। मगर प्लांट सेल में सेल वॉल प्रेजेंट होती है जो कि रिजिड होती है, जिसकी वजह से फरो फॉर्म नहीं हो पाता। तो यहाँ पे सेल के बीच में एक सेल प्लेट फॉर्म होना शुरू हो जाती है जो कि बाहर की तरफ ग्रो करती जाती है और इसी तरह से दो डॉटर प्लांट सेल्स फॉर्म हो जाते हैं। यहाँ जो बात आपको ध्यान रखनी है वो ये कि एनिमल सेल में साइटोकाइनेसिस बाहर से अंदर की तरफ हो रहा है और प्लांट सेल में साइटोकाइनेसिस अंदर से बाहर की तरफ हो रहा है। NCERT हमें ये भी बताती है कि साइटोप्लाज्मिक डिवीजन के ही टाइम ऑर्गेनेलीज जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड्स वगैरह भी दोनों सेल्स के बीच इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं। क्लियर? चलिए अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, क्या ऐसा पॉसिबल है कि कैरियोकाइनेसिस हो जाए लेकिन साइटोकाइनेसिस ना हो? तो हाँ, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है और कुछ केसेस में ऐसा होता भी है कि न्यूक्लियस तो डिवाइड कर जाता है लेकिन साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं होता है, जिसकी वजह से एक मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन अराइज हो जाती है जिसको हम कहते हैं syncytium. For example, coconut water जो हम पीते हैं वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। और इसी के साथ कंप्लीट हो जाता है mitosis. अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मियोसिस के बारे में। इस वीडियो की पीपीटी का पीडीएफ मैं biology aid Telegram Channel पे अपलोड कर दूंगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं by hitting that like button. और मैं thank you बोलना चाहती हूँ अपने क्यूरियस माइंड्स को जो इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़े हुए हैं। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और इसीलिए वीडियो अपलोड करने में भी थोड़ा डिले हो गया। थैंक यू सो मच आप सभी को जिन्होंने मुझे गेट वेल सून विश किया। I will see you guys in the next one and until the next time, stay curious.